नमस्कार मित्रो लाश्ट यर की बाती इस साल भी हमारे बगीचे में अमरूत के पौदोगी कटिंग चल रही है यह आज दिनांक साथ मई 2022 जो की सही समय है अमरूत की पौदों की कटिंग के लिए उस समय कटिंग चलू है अब कि अब कि अब कि अब कि आपका एक्सपीरियंस क्या बोल रहा है अभी इन पौदों के बारे में इनमें पानी का क्या करना थे पानी देना है ने पानी रोकना है कितने समय तक यह जून से फिर पानी बनी चादू करते हैं अ अच्छा यह पानी इनमें नहीं देना है तो यह इन में नए कर ले आना चालू होंगे और इसमें फूल आना जिसकी जिससे हम जो है जाय को तो तो घंडियों की फसल के लिए तैयारी जो है हमारी अभी चल रही है और इनमें जितने भी फाल अभी जो छोटे-छोटे फाल देख रहे हैं उन सब को हटाना है हाँ हटाना है ओके ओके ठीक और चाचा इनमें जो है जैसी बरसाज चालू होती है अभी क्या बक्खर चलेगा एक इनमें तो यह जमीन जो आपने बताया था जमीन में बक्खर चल जाएगा बरसाज जैसी चालू होती है तो इनमें हमें खाद में क्या क्या देना है यह की यूरिया की मात्रा इसमें हमें कम रखनी है कम से कम जिस से फल जो है फटेंगे नहीं और खराब नहीं होंगे इसमें हमें सुपर की मात्रा ज्यादा डीएपी और पोटास की मात्रा बराबर और 25 परसेंट की मात्रा हमें यूरिया की रखनी है और बड़े और छोटे पौदों के हिसाफ से इन में हमें गोलाई में डिस्टिब्यूट करना है इनकी निदाई गुड़ाई चारों तरफ इसमें और से जो हमें गोल्ची बनानी है दो फिट की जगह है हमें गोल्ची बनानी है पारिस होने के पहले या फिर बाद में बारिस होने के पहले मतला यह 15 जून के पहले पहले यह सारी तैयारिया हमें करनी है जैसे आधी हवा जो चलती है जी तो इसमें हम यह सारी चीज़ें के बाद एक बारिस होगी बारिस के बाद हम इसमें जो है चारों तरफ खाथ फैला देंगे अधि जड़ों तक चला जाए उसमें उसके बाद उसमें खाथ चालू कर देंगे जो कि जड़ों को खराब फिर करता है फायदा की जगह हमें नुकसान होना चालू हो जाता है पानी अच्छा गिर जाएगा तो फिर नुकसान ने देगा बहुत बढ़िया जाजा लाश्टियर की इसमें जो है अच्छी पैदावार आएगी अच्छा के साथ और भी दो भाई लोग हैं जो कि यह काम कर रहे हैं अभी कि यह पौदों की कटिंग के बाद यह पूरे खेट की सफाई की जाएगी कर्दों की कर दो हैं समतना कैम की मैं जुदों की कि बिला लादी है आएपा है जाएट शोनमार्स जैसा कि अभी चाचा ने बताया कि कटिंग जिस तरीके से वो कर रहे हैं उसमें एक मेजर पॉइंट है कि कि यह जो नीचे जो कुछ टहनियां निकली हैं इनकी कटिंग इंपोर्टेंट होती है बताईए कैसे कटिंग करेंगे इनको नीचे से यह एक ही जड़ से आया हुए यह पॉदे होते हैं जो कि इनकी जो है शक्ति को कम करते हैं तो यह जितनी भी है के बलेक हाँ यह तना ही के बला हमें छोड़ना है वांकि सब यह कटिंग हमें नीचे कर देनी है ओके पूरा भोजन उनके पास चला जाएगा ओके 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 हर एक दिखिए आप हर एक टेहनी में कटिंग हो रही है जिससे उन टेहनी में नए नए कल्ले आयना चालू होंगे और फूल और फल आंगे जाके मिलेंगे कि अब हुआ है जिसकी ने भी अभी तक अपने अम्रूत के वगीचे में कटिंग नहीं कराई है वह कटिंग जरूर कराएं अभी ताकि जूर महीने से इनमें नए कर ले आना चालू हां और फसल जो है ठंडी की फसल हमें टाइम से और क्वालिटी में मिले है यस एक चीज में बताना आपको मिस कर गया अभी तक यह पौधे जो है हमारे धाई साल के पौधे हो चुके हैं और यह अब इनमें तीसरा साल अब चालू हो रहा है यह धाई साल के पौधे हैं करको मारे कर दोंगे हैं यह दो मुद़ को शोना का यंडी थो है अवदे हैं रहला घ्यां आपको चाल का पलाइब प्रेंग के उला दो दो हैं तो पूलोग सुददोत को... औॉछोगग हैं... झाल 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 वीडियो वीडियो कैसा लगा दोस्तो जरूर कमेंट करके बताईएगा और ऐसे ही वीडियो हम पोस्ट करते रहेंगे नई नई जानकारियों के साथ थैंक यू झाल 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 झाल